अस्सलाम वालेकुम, this is Nabila Aqeel from Ecom Zone Business Center. Welcome back to our channel. दोस्तों, पिछली वीडियो में हमने डिस्कस किया था कि हम noon पर लिस्टिंग किस तरह से कर सकते हैं। न्यू लिस्टिंग या मैनुअल लिस्टिंग का हमने तरीका सीखा था, जिसमें हमने कलर वेरिएशंस भी ऐड किए और उसमें हमने साइज़ वेरिएशंस भी ऐड किए थे। आज की वीडियो का हमारा टॉपिक है मी टू लिस्टिंग। मैं आपको बताती हूँ कि मी टू लिस्टिंग क्या होती है और मैनुअल या न्यू लिस्टिंग क्या होती है। मी टू लिस्टिंग दरअसल हम कोई भी ऐसी चीज़ अगर सेल करना चाह रहे हैं जो ऑलरेडी मार्केट प्लेस पर मौजूद है, लिस्टेड है, अगर हम उस प्रोडक्ट को सेल करना चाह रहे हैं तो उसको हम अगेन हम उसी प्रोडक्ट के अंदर ही लिस्ट कर देते हैं, तो उसे हम कहते हैं मी टू लिस्टिंग। और न्यू लिस्टिंग जो है वो दरअसल लेंथी प्रोसेस भी होता है और ये हम अपने PL वगैरह में, यानी कि अगर हम अपनी ब्रांडेड प्रोडक्ट सेल करना चाह रहे हैं, अपना ब्रांड लॉन्च करना चाह रहे हैं, तो उसमें हम मैनुअल लिस्टिंग करते हैं या हम उसको न्यू लिस्टिंग भी कहते हैं। मैनुअल लिस्टिंग जो है वो बेसिकली लेंथी प्रोसेस होता है, जिसमें हमने जो लिस्टिंग कर रहे होते हैं वो खुद एक प्रोसेस भी लेंथी है, इसके अलावा हमें उसकी डाटा कलेक्शन में भी बहुत ज़्यादा टाइम लगता है। इसके लिए हमें 2 से 3 घंटे भी लग सकते हैं न्यू लिस्टिंग करने के लिए। लेकिन अगर हम बात करें मी टू लिस्टिंग की, तो मी टू लिस्टिंग जो है वो बिल्कुल ही शॉर्ट प्रोसेस है, बिल्कुल ईजी प्रोसेस है। उसमें हमें ज़्यादा से ज़्यादा 2 से 3 मिनट लगते हैं, क्योंकि उसमें हमने कोई डाटा नहीं कलेक्ट करना होता, वो प्रोडक्ट ऑलरेडी लिस्टेड है, उसका डाटा ऑलरेडी वहाँ पे मौजूद है, तो हमें सिंपली सिर्फ उसमें उस लिस्टिंग में ऐड हो जाना है। इसे हम कहते हैं मी टू लिस्टिंग। हमारे पास मी टू लिस्टिंग का ऑप्शन तमाम मार्केट प्लेसेस पर मौजूद होता है, लाइक अमेज़न, कारफोर, हर जगह पे हमारे पास मी टू लिस्टिंग का ऑप्शन मौजूद होता है। लेकिन अगर हम बात करें noon की, तो noon ने अपना मैनुअल लिस्टिंग का तरीका भी चेंज किया है, क्योंकि पहले हमें noon को डाटा प्रोवाइड करना पड़ता था और वो अपनी मर्ज़ी से उस डाटा में से कुछ पार्ट जो है वो यूज़ करके वो लिस्टिंग कर देते थे, मैनुअल लिस्टिंग। लेकिन अब उन्होंने इस मेथड को चेंज किया है। अब हम अपनी मैनुअल लिस्टिंग खुद कर सकते हैं, हम अपनी मर्ज़ी की पिक्चर्स ऐड कर सकते हैं, हम अपनी मर्ज़ी का उसमें डाटा दे सकते हैं। तो जब उन्होंने इस मेथड को चेंज किया, मैनुअल लिस्टिंग के मेथड को चेंज किया, तो उसके साथ ही उन्होंने मी टू लिस्टिंग का ऑप्शन ख़त्म कर दिया। तो noon पर पहले से जो मौजूद हैं लिस्टिंग्स, हम उनमें मी टू लिस्टिंग कर सकते हैं, लेकिन हम न्यू लिस्टिंग में मी टू लिस्टिंग नहीं कर सकते। noon ने इस ऑप्शन को ख़त्म कर दिया है। लेकिन अमेज़न वगैरह पे अभी भी हमारे पास मी टू लिस्टिंग का ऑप्शन मौजूद है। तो noon पर जो है वो अभी हम जो तरीका सीखेंगे, जो हमारे पास पुरानी लिस्टिंग्स अवेलेबल हैं noon पर, हम उनमें मी टू लिस्टिंग करेंगे और स्टेप बाय स्टेप मैं आपको ये तरीका सिखाऊंगी कि हम किस तरह से मी टू लिस्टिंग कर सकते हैं noon पर।
उसके लिए हम चलते हैं अपने noon seller lab की तरफ और देखते हैं कि हम जो हमारी noon की मी टू लिस्टिंग का जो प्रोसेस है वो हम किस तरह से कर सकते हैं और किस तरह से हम अपने स्टोर पर मी टू लिस्टिंग कर सकते हैं।
इस प्रोडक्ट की हमें मी टू लिस्टिंग करनी है तो सबसे पहले हमें ये देखना है कि ये न्यू लिस्टिंग है ये ओल्ड लिस्टिंग है, क्योंकि जैसे कि मैंने आपको पहले बताया कि हम न्यू लिस्टिंग में मी टू लिस्टिंग नहीं कर सकते। तो हमें ये देखना है कि अगर ये ओल्ड लिस्टिंग है तो हम इसमें मी टू लिस्टिंग कर पाएंगे। तो हमें कैसे पता चलेगा कि ये न्यू लिस्टिंग है या ओल्ड लिस्टिंग है? तो उसके लिए हमें यहाँ लिंक में देखना है कि यहाँ जो SKU नज़र आ रहा है वो ZSKU है या NSKU है। तो यहाँ देखिए NSKU है, इसका मतलब है कि ये ओल्ड लिस्टिंग है। अगर यहाँ पे ZSKU होता तो वो न्यू लिस्टिंग होती। तो इसका मतलब है कि हम इसकी मी टू लिस्टिंग कर सकते हैं। तो सिंपली हमें पहले इसका टाइटल कॉपी करना है। एक और बात मैं आपको बता दूं कि अगर हमें वहाँ पे noon के जो noon कैटलॉग होता है वहाँ पे अगर हमें प्रोडक्ट टाइटल से नहीं मिल रही तो हम ब्रांड नेम और मॉडल नंबर के साथ भी सर्च कर सकते हैं। तो हमने यहाँ से टाइटल कॉपी कर लिया तो हम यहाँ जाएंगे अपने डैशबोर्ड पे। उसके बाद हमने noon कैटलॉग पे जाना है। यहाँ देखें हमें ये डैशबोर्ड शो हुआ है, इसमें हमने SKU search पे जाना है और यहाँ हमने वो टाइटल पेस्ट कर देना है जो हमने कॉपी किया था। उसके बाद हमें यहाँ पे प्रोडक्ट शो हो जाएंगे। अगर हमें एग्जैक्ट प्रोडक्ट ढूंढनी है तो हम इसका मॉडल नंबर कॉपी करते हैं और हम यहाँ वो पेस्ट कर देते हैं। तो ये देखिए एग्जैक्टली वही प्रोडक्ट आ गई है हमारे पास। टाइटल से उस तरह की बहुत सारी प्रोडक्ट्स आ रही थी, लेकिन मॉडल नंबर से हमारे पास एग्जैक्ट प्रोडक्ट आ गई है। अगर अभी भी हमें प्रोडक्ट ना मिलती तो हम यहाँ ब्रांड सर्च करके, ब्रांड नेम सर्च करके यहाँ पे वो प्रोडक्ट ढूंढ सकते हैं। उसके बाद हम इस पर क्लिक करेंगे और ये पेज हमारे पास आ गया है मी टू लिस्टिंग के लिए। अब हमने अपना SKU देना है, यहाँ पे हम जो भी SKU देना चाहें, तो मैं यहाँ SKU दे रही हूँ इसको। उसके बाद क्रिएट करना है हमने। तो हमारे पास ये लिस्टिंग का पेज हो गया। अब मी टू लिस्टिंग में हमें ये होता है कि हमने कंटेंट वाला पेज फिल नहीं करना होता, हमने सिर्फ ऑफर वाला पेज फिल करना होता है। तो यहाँ पे हम ऑफर में सबसे पहले इसको एक्टिव करेंगे। टाइटल ऑलरेडी दिया हुआ है। हम यहाँ पे वाज प्राइस देंगे कि हमारी पहले की प्राइस कितनी थी। Let's suppose मैं यहाँ पे वाज प्राइस 69 और now price जो है वो मैं 39 कर देती हूँ। Then sale range देंगे कि हम आज से कब तक की ये सेल रेंज देना चाह रहे हैं। 2 to 3 months की हम सेल रेंज देके उसके बाद हम यहाँ वेयर हाउस सेलेक्ट करेंगे। क्वांटिटी देनी है कि हमने कितनी रखनी है। और एक और बात का ख्याल रखना है कि ड्रॉप शिपिंग हम जब कर रहे होते हैं तो हमें जो प्रोसेसिंग टाइम होता है वो हमें 4 to 5 days का रखना होता है ताकि प्रोडक्ट हमें इजीली पीछे से मिल जाए और उसके बाद हम आगे उसको डिलीवर कर दें। अगर हम ड्रॉप शिपिंग नहीं कर रहे होते तो हम मतलब अगर हमारे अपने वेयर हाउस में प्रोडक्ट पड़ी है तो हम यहाँ पे सेम डे सेलेक्ट करके कर सकते हैं, या अपनी कन्वीनियंस के अकॉर्डिंग कि हम 1 डे प्रोसेसिंग टाइम करना चाह रहे हैं, 2 डे करना चाह रहे हैं, सेम डे करना चाह रहे हैं, जैसे हमें ठीक लगे। ठीक है, जैसे आपको ठीक लगे आप उसी हिसाब से कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ हमने बार कोड देना होता है। ये बार कोड हम कुछ भी दे सकते हैं अपनी मर्जी से, जो कि प्रोडक्ट की आइडेंटिफिकेशन होती है। इसमें इस बार कोड में जब कहीं भी इस बार कोड को स्कैन किया जाता है तो उस बार कोड के ज़रिए इस पूरी प्रोडक्ट की डिटेल सारी शो हो जाती है। उसके बाद हम यहाँ पे इसकी वारंटी देंगे 3 मंथ्स की, then हम इसको सेव एंड सबमिट कर देंगे। तो ये हमारी लिस्टिंग कंप्लीट हो चुकी है। अब हम कंटेंट वाले इसमें देखते हैं तो ये भी पूरा फिल होगा क्योंकि ये ऑलरेडी लिस्ट हुआ हुआ था, प्रोडक्ट लिस्ट हुई हुई थी और हमने सिर्फ ऑफर में जो अपनी इन्फॉर्मेशन होती है वो देनी होती है बस। तो ये थी हमारी मी टू लिस्टिंग का तरीका था ये। तो उम्मीद है कि ये आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहा होगा।
ये थी हमारी आज की वीडियो जिसमें मैंने आपको noon की मी टू लिस्टिंग का तरीका सिखाया स्टेप बाय स्टेप। उम्मीद है कि वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रही होगी। और इसके अलावा अगर अभी भी आपको कुछ कन्फ्यूजन है या noon के स्टोर के बारे में आप कुछ भी पूछना चाहते हैं तो आप हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। इसके अलावा हमारे दिए गए नंबर्स पर भी कांटेक्ट कर सकते हैं। वीडियो को लाइक और शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। अल्लाह हाफिज़।